नमस्कार दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? आशा करते हैं कि आप लोग भी अच्छे होंगे। इस वीडियो में बात करने वाले हैं Bssc second inter level exam के रिगार्डिंग। जी हाँ दोस्तों, लगभग 25 लाख छात्र Bssc second inter level exam के वेट कर रहे हैं। तो दोस्तों उनके लिए एक बहुत ही बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। फाइनली Bssc second inter exam में बहुत ही बड़े बदलाव कर दिए गए। जी हाँ दोस्तों, अभी अभी ऑफिशियल वेबसाइट पर एक नोटिस जारी किया गया है जिसमें यहाँ पे बहुत ही बड़े बदलाव कर दिए गए हैं। वही दोस्तों, आप लोग को 18 जनवरी से आप लोग को फॉर्म एडिट का प्रक्रिया भी शुरू हो रहा है। तो जिन अभ्यर्थियों को फॉर्म भरने में दिक्कत हुई है वो अठारह जनवरी से फॉर्म को एडिट कर पाएंगे। तो दोस्तों आप लोग को सीधे ऑफिशियल वेबसाइट पर लेकर के चलते हैं। इससे पहले अगर चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें फ्यूचर में लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले प्राप्त करने के लिए। तो दोस्तों आप लोग को सीधे बीपीएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पर लेकर के आ गए हैं। यहाँ पे देख सकते हैं 15 जनवरी 2024 के डेट में नोटिस जारी किया गया है, जो कि यहाँ पे important notice regarding advertisement number zero दो दो हज़ार तेईस second inter level combined competitive examination दो हज़ार तेईस के रिगार्डिंग जारी किया गया है। और दोस्तों एक नोटिस यहाँ पे परिचारिक के रिगार्डिंग भी जारी किया गया है। तो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे बिहार कर्मचारी चयन आयोग आवश्यक सूचना, यहाँ पे देख सकते हैं डेटेड पंद्रह एक दो हज़ार चौबीस के डेट में ये नोटिस जारी किया गया है। यहाँ पे मेंशन किया गया है, देख सकते हैं विज्ञापन संख्या जीरो दो दो हज़ार तेईस द्वितीय इंटर स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा हेतु सुयोग्य अभ्यर्थियों से ऑनलाइन आवेदन दिनांक सत्ताईस नौ दो हज़ार तेईस से ग्यारह बारह दो हज़ार तेईस तक प्राप्त किए गए। कुछ अभ्यर्थियों द्वारा ऑनलाइन आवेदन की त्रुटियां में सुधार हेतु एक अवसर उपलब्ध कराए जाने का अनुरोध किया गया है। ऐसे अभ्यर्थियों से अनुरोध के आलोक में कतिपय बिंदुओं पर एडिट ऑप्शन दिया जाना है। तो दोस्तों देख सकते हैं बहुत से अभ्यर्थी थे जिनके यहाँ पे फॉर्म भरने में दिक्कत हुई थी, कुछ गलती हो गया था, वो रिक्वेस्ट कर रहे थे कि सर हमें एक बार अवसर दिया जाए जिससे हम अपना फॉर्म एडिट कर पाएँ। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं आगे मेंशन किया है, साथ ही ऑनलाइन आवेदन समर्पित करने वाले सभी अभ्यर्थियों को, दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे जितने भी 25 लाख अभ्यर्थी यहाँ पे फॉर्म अप्लाई किए हैं सभी अभ्यर्थियों के लिए नोटिस देख सकते हैं। सभी अभ्यर्थियों से आरक्षण, शैक्षणिक, तकनीकी, वांछित योग्यता संबंधित अन्य सभी प्रमाण पत्रों की मूल प्रति स्कैनेड कॉपी पीडीएफ के रूप में आयोग के वेबसाइट पर प्राप्त किया जाना है। तो दोस्तों देख सकते हैं पहली बार बीएसएससी आयोग द्वारा ऐसा कार्य कराया जा रहा है जो कि पहले बीपीएससी आयोग द्वारा कराया जाता था, सारे पीडीएफ स्कैन कॉपी अपलोड करवाया जाता था। और वही दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे अब बीएसएससी आयोग भी यहाँ पे स्कैनेड कॉपी आप लोग को ऑफिशियल वेबसाइट पर अपलोड करवाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं डॉक्यूमेंट में क्या चाहिए, आरक्षण, जैसे आप कोई कैटेगरी से है, अगर बीसी से हैं या ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट हैं या एससी एसटी हैं, अगर आप फायदा उसका ले रहे हैं तो आपका उसका जो सर्टिफिकेट है उसको अपलोड करना पड़ेगा। वही दोस्तों यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन के जितने भी यहाँ पे आप लोग को जो डॉक्यूमेंट है सारे स्कैन कॉपी अपलोड करना पड़ेगा। वही दोस्तों आपको टेक्निकल यानी दोस्तों आईटीआई से संबंधित यहाँ पे कुछ यहाँ पे मांगे गए थे उससे संबंधित यहाँ पे टेक्निकल का भी यहाँ पे अपलोड करना पड़ेगा। और दोस्तों यहाँ पे जो यहाँ पे डिजरेबल यहाँ पे जो योग्यता है आपके पास में है तो उसको भी आपको अपलोड करना पड़ेगा। यानी दोस्तों एक तरह से कहें तो जितने भी आपके पास में एजुकेशन क्वालिफिकेशन है और जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आपको सबमिट करना है सारे डॉक्यूमेंट यहाँ पे स्कैनेड कॉपी। आगे देख सकते हैं उपरोक्त के आलोक में विज्ञापन संख्या जीरो दो दो हज़ार तेईस द्वितीय इंटर स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा से संबंधित सभी अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि एडिट डॉक्यूमेंट अपलोड ऑप्शन हेतु वांछित लिंक का आयोग के वेबसाइट पर दिनांक अठारह एक दो हज़ार चौबीस से अठारह दो दो हज़ार चौबीस तक उपलब्ध कराई जाएगी। तदनुसार अभ्यर्थी आवश्यक तैयारी करना सुनिश्चित करेंगे। तो दोस्तों आप लोग रेडी हो जाइए, सारे डॉक्यूमेंट आप लोग को अपलोड करना है और इसी टाइम यहाँ पे अपलोड करना है। अगर आप अपलोड नहीं करेंगे तो आपका यहाँ पे फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। अगर आप सही डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं करते हैं तो आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आपको उस समय दिक्कत होगा, क्योंकि जो आप अपलोड करेंगे वही डॉक्यूमेंट वहाँ पे ओरिजिनल आपको खोजा जाएगा। और जिस सकते हैं अद्यतन सूचना हेतु आयोग की वेबसाइट पर सतत अवलोकन करते रहें। और दोस्तों यहाँ पे देखते हैं पंद्रह एक दो हज़ार तेईस के डेट में यहाँ पे सचिव बिहार कर्मचारी चयन आयोग के द्वारा यहाँ पे साइन किया गया है। तो दोस्तों यहाँ पे बिहार कर्मचारी चयन द्वारा आयोजित होने वाली परीक्षाओं में अब बहुत ही बड़े बदलाव कर दिए गए हैं। यही नहीं दोस्तों, अब कोई भी भविष्य में जो बिहार कर्मचारी चयन आयोग द्वारा जो वैकेंसी आएगा उसमें आप लोगों को पहले ही डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए बोला जाएगा। तो दोस्तों एक बहुत ही बड़ी अपडेट है, आप लोग रेडी हो जाइए। यहाँ पे 25 लाख अभ्यर्थी यहाँ पे फॉर्म अप्लाई किए हैं, इन सभी अभ्यर्थियों को यहाँ पे प्रमाण पत्र अपलोड करना पड़ेगा। और दोस्तों इसके लिए आपको एक महीना का समय दिया गया है। दोस्तों अब बात करते हैं कि इसका एग्जाम कब तक कंडक्ट कराया जा सकता है। जैसा कि आप लोग को मालूम होगा कि कुछ दिन पहले पेपर में न्यूज आया था कि Bssc second inter level का एग्जाम है आपको मार्च में कंडक्ट कराया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, मार्च में कंडक्ट कराया जाएगा। लेकिन दोस्तों अब मन में आपके सवाल आ रहे होंगे कि सर 18 फरवरी तक यहाँ पे फॉर्म एडिट का ही प्रक्रिया चलेगा, तो यहाँ पे admit card कब जारी किया जाएगा और एग्जाम से संबंधित नोटिस कब जारी किए जाएंगे। दोस्तों आप लोग बता दूं कि आपको एक वीक में, यहाँ दोस्तों आपको एक वीक में यहाँ पे जो एग्जाम कैलेंडर होता है, एग्जाम कैलेंडर जारी किया जाएगा Bssc second inter level के रिगार्डिंग। इनके सारे प्रोसेस बता दिए जाएंगे कि आपका प्रीलिम्स कब होगा, मेंस कब होगा और आगे का प्रोसेस कब कंडक्ट कराया जाएगा। तो दोस्तों आप लोग एग्जाम देने के लिए रेडी हो जाएं। आपको मार्च में ही, जी हाँ दोस्तों, आपको मार्च में ही आपका एग्जाम कंडक्ट कराने की पूरी पूरी तैयारी है। आपको मार्च के स्टार्टिंग में नहीं हो सका तो दोस्तों आपको यहाँ पे सेकेंड या थर्ड वीक में आपको आराम से यहाँ पे पेपर कंडक्ट कराया जाएगा। दोस्तों आप लोग को चुनाव से पहले पहले आप 100% कंफर्म रहें कि आपका यहाँ पे एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा और इसके लिए आपको प्रिपेयर होना पड़ेगा। तो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे अच्छी खासी वैकेंसी है, 12,000 प्लस अभी वैकेंसी जारी किए गए हैं और दोस्तों आशा है ये वैकेंसी बढ़ करके आपको 18,000 तक पहुँच सकता है और इसका अपडेट भी आपको इसी महीने के अंदर में आप लोग को देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों एक बहुत ही बड़ी अपडेट है। अगर आप फॉर्म अप्लाई किए हैं तो आप समय से फॉर्म एडिट कर लें, डॉक्यूमेंट अपलोड कर लें, नहीं तो आपको यहाँ पे फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो दोस्तों आपको अपडेट कैसा लगा? अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें और शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।